Hello everyone, welcome back to our channel Bond of Learning. आज हम इस वीडियो में पास्ट tense की जो एक्सरसाइजेज हैं वो आप कैसे कंप्लीट कर सकते हैं, कैसे इस tense को बहुत ही इजी वे में समझ सकते हैं, सीख सकते हैं, वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। पहले हम इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखेंगे और उसके बाद इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं, एक्सरसाइजेज हैं, वो देखेंगे। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। देखिए, सबसे पहले tense जो है ये वाला पास्ट tense होता क्या है। पास्ट tense हम उस समय यूज करते हैं जब हमें पास्ट की, पहले की कोई बात बतानी होती है, जब कोई काम पहले हुआ होता है, हो चुका होता है, ठीक है, उस समय हम पास्ट tense को यूज करते हैं। अब इसको आप आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, ठीक है, आइडेंटिफाई करने के लिए आपको पहचानना होगा इसमें वर्ब, कि वर्ब जो होते हैं उन्हीं के बेस पर हम हमारे सारे जो tenses हैं उनको आइडेंटिफाई करते हैं। सबसे जो मेन क्वेश्चंस होते हैं tense chapter में वो यही होते हैं। एक तो सिंपल डेफिनेशन वो आपको आनी चाहिए। डेफिनेशन का मतलब है कि आपको पता होना चाहिए कि प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर में डिफरेंस क्या है, बेसिक डिफरेंस क्या है। नेक्स्ट ये होता है कि आप उनको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, और थर्ड होता है हाउ टू फॉर्म। इन्हीं तीनों के बेस पे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं कि आप उनको पहचानेंगे कैसे कि ये जो सेंटेंस है, गिवन सेंटेंस, ये कौन से tense में है। पहचानने के बाद आपको अगर वही सेंटेंस चेंज करना है, मतलब हाउ टू फॉर्म, आपको कैसे बनाना है, तो वो भी आपको आना चाहिए। इसी, इन्हीं दो के ऊपर आपके सारे जो क्वेश्चंस होते हैं वो आते हैं, चाहे वो एमसीक्यू हो, मल्टीपल चॉइस हो या वन मार्क टू मार्क में आते हों। अब देखिए, सबसे पहले कि सिंपल पास्ट tense का फार्मूला क्या होता है। आपने सबसे पहले फार्मूला सीखना है। अगर आपको फार्मूला पता होता है तो आप उसको इजीली आइडेंटिफाई कर लेंगे और उसको चेंज भी कर देंगे, मतलब उसको बना भी लेंगे और उसको कन्वर्ट भी कर देंगे। अब देखिए, सबसे पहले सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, प्रेडिकेट्स क्या होते हैं, इन पे पहले ही मैं बहुत सारे वीडियोस english grammar के बना चुकी हूँ। तो आपको अगर वो बेसिक सीखने हैं तो आप मेरे english grammar की जो प्लेलिस्ट है उसके दूसरे वीडियोस देख सकते हैं। अब इसका फार्मूला है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट में बेसिकली हमारे नाउन्स आते हैं या प्रोनाउन आते हैं। आप कोई भी सेंटेंस या तो ही, she, it से शुरू करते हैं या किसी के नाम से शुरू करते हैं, तो वही होता है हमारा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के साथ हमारी लगती है वर्ब की सेकंड फॉर्म, और फिर हमारा जो बचा हुआ सेंटेंस का पार्ट है, किसके बारे में बात हो रही है, क्या कहा जा रहा है सेंटेंस में, वो होता है ऑब्जेक्ट। तो जितने भी tenses हैं इनमें मेनली जो होता है वर्ब को देखकर हम पहचानते हैं, और जब फॉर्म करते हैं सेंटेंस को उस tense में तभी भी हम वर्ब को ही चेंज करते हैं।
अब सेकेंड फॉर्म क्या है? सेकेंड फॉर्म कुछ नहीं है, जैसे कि राइट होता है तो उसका सेकेंड फॉर्म रोट, सिंग का सैंग, प्ले का प्लेड, गो का वेंट। इसकी भी एक बहुत आ, अलग से मैंने एक वीडियो बनाई है जिसमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैंने लिए हुए हैं, जिसमें कि regular verb and irregular verb भी बताए हुए हैं, डिफरेंस भी बताया हुआ है। मेन बात यह है कि ये जो लिस्ट है, राइट का रॉट होता है सेकंड फॉर्म, सिंग का सैंग होता है, इस तरीके से जो भी वर्ब को आप सेकंड फॉर्म में चेंज करेंगे ये आपको लर्न ही करना पड़ेगा। इसके लिए आपको कोई भी इजी वे शॉर्टकट नहीं है। आप एक लिस्ट तैयार कीजिए, उसको आप पेस्ट कर लीजिए कहीं भी, सुबह शाम देखिए और इजीली आपको याद हो जाएंगे। या फिर जब भी आप रीडिंग करते हैं चैप्टर की तो उसमें आए तो अंडरलाइन करते जाइए। बहुत सी ऐसे ही वर्ड हैं जो आपने सुने होंगे, बस वही करना है। नेक्स्ट आता है पास्ट कंटिन्यूअस tense. तो ये जो हमारा पास्ट कंटिन्यूअस tense है ये भी सेम ही है, इस पे भी बेसिकली यही क्वेश्चंस आते हैं कि आप उनको पहचानेंगे कैसे और उसको बनाएंगे कैसे। पास्ट कंटिन्यूअस को हम अगर डिफाइन करें तो ये वो tense है जो हमें बता रहा है कि जो एक्शन है वो पास्ट tense में कुछ समय तक कंटिन्यू रहा था। जैसे this tense tells us about an action that continued in the past for some time. जो सिंपल पास्ट था उसमें कंटिन्यू नहीं रहा था वो, ठीक है, बट यहाँ जो कंटिन्यूअस पास्ट है उसमें वो थोड़ी देर के लिए वो कंटिन्यू काम रहा था। अब इसका भी हम फार्मूला देख लेते हैं, क्योंकि फार्मूले से ही आपको आगे आइडेंटिफाई करने में और बनाने में हेल्प होगी। तो अगर हम इसके आइडेंटिफिकेशन की बात करें तो अगेन हमें इसका फार्मूला सीखना पड़ेगा, और फार्मूला है वो ये है सब्जेक्ट। अब वहां वर्ब की सेकेंड फॉर्म थी, पर यहाँ सब्जेक्ट और वर्ब के पहले आ रहा है वाज एंड वर। ये हमने प्रेजेंट में भी देखा था कि जितने भी कंटिन्यूअस होते हैं उनमें एक चीज तो आप दिमाग में रख लीजिए, आईएनजी आता है जितने भी हमारे कंटिन्यूअस होते हैं tenses, ठीक है। अब पास्ट की बात हो रही है तो वाज और वर आएगा वर्ब के पहले और वर्ब के बाद में आ जाएगा आईएनजी और फिर लास्ट में ऑब्जेक्ट। तो इसका सब, इसका जो फार्मूला बना वो बना subject plus was were plus verb की first form then ING and then object. अब क्वेश्चन ये उठता है कि वाज कहाँ लगाएंगे और वर कहाँ लगाएंगे। Again it is very simple, जितने भी हमारे सिंगुलर सब्जेक्ट्स होंगे और मतलब जितने भी सिंग-, सिंगुलर नाउन्स होंगे, प्रोनाउंस होंगे, उन सभी के साथ हमें वॉज लगाना है और आई के साथ भी हमें वॉज ही लगाना है, ठीक है। नेक्स्ट वर कहाँ आएगा, जितने भी हमारे प्लूरल सब्जेक्ट्स हैं, ओके, एंड you के साथ भी हम वर यूज करते हैं।
अब डिस्कस कर लेते हैं टाइप ऑफ क्वेश्चंस कि किस टाइप के क्वेश्चंस इन चैप्टर से आते हैं, क्योंकि बेसिकली तो हमें क्वेश्चन ही सॉल्व करने हैं। सबसे पहले आपने tense को पहचान लिया, उसका जो फार्मूला है वो लर्न कर लिया। एक साथ सारे मत कीजिए, पहले सिंपल देन कंटिन्यूअस, उसके बाद में जो बचे हुए हमारे दो tenses हैं वो कीजिए बारी बारी से। एक साथ सब करेंगे तो यू विल गेट कंफ्यूज और आपको एक्सरसाइजेस नहीं समझ में आएंगी। तो वन बाय वन आप लेके चलिए। क्वेश्चंस हैं वो देखिए आप। सबसे पहले तो फिलअप्स आता है जिसमें कि आपको पास्ट tense से ब्लैंक को फिल करना है, वर्ब को अंडरलाइन करना है सेंटेंस में, या ऐसे भी आ सकता है कि अंडरलाइन सिंपल पास्ट tense या फिर अंडरलाइन पास्ट कंटिन्यूअस, ठीक है, इस तरीके से जो वर्ब है, ठीक, इसको अंडरलाइन करना होगा। Write the past form of verb, एक सिंपल ऐसे ही दे देंगे जैसे हमने राइट रॉट यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है, ऐसे ही सिंपल आपको वर्ड दे देंगे और उसका आपको सिंपल, सिंपली पास्ट फॉर्म लिखना है। मतलब पास्ट फॉर्म लिखना है मतलब आपको पता होना चाहिए वर्ब की सेकेंड फॉर्म लिखनी है, ठीक है। Change the given sentence into simple past और पास्ट कंटिन्यूअस, सेंटेंस को ही पूरे को चेंज करना है। Identify the tense in the given sentence, sentence जो है उसमें tense कौन सा है, ठीक है, आइडेंटिफाई करना है आपको। नेक्स्ट है change the paragraph into simple past. कोई भी एक पैराग्राफ पांच छह लाइनों का, आठ दस लाइनों का दे देते हैं एंड वो होल पैराग्राफ जो होगा आपको वो चेंज करना होगा सिंपल पास्ट में। बेसिकली स्टोरीज होती हैं, ठीक है, जो कि सिंपल पास्ट में ही हमारी होती हैं, उनको चेंज करना होता है। ये इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। अब हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल ये देखिए, एक बुक है मेरे पास, उससे हम देखेंगे ताकि हम आसानी से, अ, जल्दी से इनको कर पाएं और आपको बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ पे मिल जाएं। तो देखिए ये हो गया सिंपल क्वेश्चन कि इसमें simple past tense of the given verb, verb जो है ब्रैकेट में दिया है जो कि सिंपल प्रेजेंट में ही है, फर्स्ट फॉर्म में, आपको उसको चेंज करना है किस में, जैसे फॉल का फैल बन जाएगा, टेक का टुक बन जाएगा, ये हो गए इस टाइप के क्वेश्चंस। ओके, नेक्स्ट आप देखिए filling the blanks with, uh, past continuous tense in the given verb. Past continuous tense, tense में चेंज कर देना है। तो जैसा कि मैंने कहा आपको देखने हैं हमारे यहाँ पे सब्जेक्ट्स कैसे हैं, उन्हीं के अकॉर्डिंग आपको वाज या वर के साथ, अ, जो वर्ब है उसमें आईएनजी लगाकर चेंज कर देंगे। फिर अंडरलाइन करना है, सिंपल पास्ट के लिए एस लिख देंगे, वर्ब को अंडरलाइन करते जाना है, अगर सिंपल पास्ट है तो एस लिख देंगे, पास्ट कंटिन्यूअस है तो उसमें पास्ट कंटिन्यूअस लिख देंगे। पहचानेंगे कैसे, अगर आईएनजी आ रहा है तो डेफिनेटली पास्ट कंटिन्यूअस है और सेकेंड फॉर्म है तो वो हमारा सिंपल पास्ट है, इस तरीके से। नेक्स्ट आपने देखा होगा एक पैरा है और उसको आपको चेंज करना है पास्ट कंटिन्यूअस tense में। तो ये कुछ हमारे क्वेश्चंस थे। इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। इसके अलावा नेगेटिव और क्वेश्चन फ्रेमिंग के क्वेश्चंस भी आते हैं, बट वो हम एक दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे कि how to form negative sentence and how to form interrogative या फिर question sentences from the given sentence in the past form. ठीक है, तो वो हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much for watching.